Hey guys, welcome to C P Sharma classes. आज एक नया चैप्टर है, नया टॉपिक है वायरस। वायरस की स्टडी करेंगे, बहुत ही डीपली स्टडी करेंगे। इससे पहले सेल बायोलॉजी में हम सेल का इंट्रो पढ़ चुके हैं, ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव के बारे में पढ़ चुके हैं, आपके बैक्टीरियाज हैं उनके बारे में पढ़ चुके हैं। अब हमारा जो टॉपिक आता है वो वायरस आता है, ठीक है। बैक टू बैक प्रीमियर्स आ रहे हैं तो आप उनको रेगुलर देखिए, आपको बिल्कुल समझ में आएगा। ओके गाइस, तो अब शुरू करते हैं। हमारा जो चैप्टर है वो है वायरस से। वायरस क्या है? वायरस को हिंदी में हम बोलते हैं विषाणु, और जो वायरस शब्द है वो ग्रीक वर्ड से लिया गया है, ग्रीक शब्द है। और जो वायरस है इसका मीन होता है विषैला तरल या सरल विष, ठीक है। इसका मीन क्या होता है? विषैला तरल, ठीक है। अगर हम वायरस की स्टडी करते हैं, जिस साइंस की जिस ब्रांच में हम वायरस की स्टडी करते हैं उस ब्रांच को हम वायरोलॉजी कहते हैं। वायरोलॉजी यानी विषाणु विज्ञान। अगर हम डिस्कवरी की बात करें तो जो वायरस है उसको सबसे पहले एक तंबाकू का जो पौधा होता है उसमें खोजा गया था, और वो खोजने वाले साइंटिस्ट थे डॉक्टर जो डी इवानोवस्की थे। इन्होंने जो तंबाकू का पौधा था उसमें मोजेक रोग होता है और उसका जो वायरस होता है वो मोजेक वायरस होता है, उसको खोजा था। तो इस प्रकार इसकी जो डिस्कवरी हुई वो इवानोवस्की ने की थी 1892 में तंबाकू के पौधे में। ओके गाइस, अब हम देखते हैं कि एक साइंटिस्ट थे बिजेर्निक। जो बिजेर्निक साइंटिस्ट थे ये डच साइंटिस्ट थे। ओके, इन्होंने क्या किया, इन्होंने जो एक संक्रमित पौधा लिया, वायरस से संक्रमित पौधा लिया, ठीक है, संक्रमित पौधे के घोल को एल्कोहल में इसमें जो प्रेजेंट जीव थे उनको नष्ट करने के प्रयोग किया, बट वो नष्ट नहीं हुए। जो इसका घोल बनाया उसने, वो घोल अनेक जो अदर प्लांट्स थे उन पे भी रोग पैदा कर रहा था। तो जो मैटर निकला उसको उन्होंने कहा था कॉन्टेजियम वाइवम फ्लूइड। उन्होंने जो वायरस, बाद में इसको वायरस नाम दिया गया, बिजेर्निक ने जो वायरस को पहले क्या कहा था, contagium vivum fluid. Okay guys, आ रहा है समझ में? ठीक है। अब हम देखें कि जो वायरस था ये, इसको TMV tobacco mosaic virus का सबसे पहले स्टैनले ने इसका क्रिस्टलाइजेशन किया, और इसी कारण जो आपके स्टैनले साइंटिस्ट थे उनको नोबेल प्राइज मिला। 1935 में स्टैनले ने टोबैको मोजेक वायरस का क्रिस्टलाइजेशन किया, क्रिस्टलीकरण किया, और जो क्रिस्टलीकरण किया इस के आधार पे उनको नोबेल प्राइज मिला इस पे। ओके, अब हम थोड़ा आगे चलते हैं। इसका जो वायरस था इसके बारे में जो कुछ साइंटिस्ट थे उनका क्या कहना था, इसका जनरल इंट्रो देखते हैं, ठीक है। एक साइंटिस्ट थे बॉडेन। बॉडेन नाम के जो साइंटिस्ट थे उन्होंने वायरस को ऑब्लिगेट पैरासाइट बताया। बॉडेन ने इसको ऑब्लिगेट पैरासाइट बताया।
और क्या बताया इन्होंने, बताया कि इसकी जो आमाप साइज होती है वो 100 एंगस्ट्रॉम से 3000 एंगस्ट्रॉम तक हो सकती है। ओके, अब दूसरे साइंटिस्ट आए ल्यूरिया। ल्यूरिया ने बताया कि ये जो आपके वायरस होते हैं बहुत ही सूक्ष्म होते हैं। ल्यूरिया ने वायरस के बारे में क्या बताया, उन्होंने बताया कि ये अति सूक्ष्म होते हैं और विशिष्ट सजीव सेल में ही प्रवेश कर जनन कर सकते हैं। ये ल्यूरिया ने बताया। बाद में आए फुंग और वैगनेल। फुंग और मैगलेन ने बताया कि एक मोर्बिड पॉइजन होता है, विकृत विष होता है, यानी टूटा फूटा विष होता है, विकृत होता है। ओके, तो गाइज ये आपको बोरिंग लग रहा होगा डिस्कवरी पार्ट, इससे आगे हम ट्रिक्स से पढ़ेंगे इसको, इसके करेक्टरिस्टिक्स, इसकी non living करेक्टरिस्टिक्स और इसके जो living कैरेक्टरिस्टिक्स हैं उनके बारे में डिटेल से देखेंगे। इसकी जो स्ट्रक्चर है वो कैसी होती है, बैक्टीरियोफेज क्या होता है, टोबैको टीएमवी की क्या स्ट्रक्चर होती है, ठीक है, बहुत सारे बैक्टीरिया है, इनकी स्ट्रक्चर वगैरह सब कुछ हम देखने वाले हैं। तो ठीक है गाइस, अब देखें एक साइंटिस्ट आए लॉफ। लॉफ ने बताया कि जो ये आपका वायरस होता है वो अंतःकोशिकीय परजीवी होता है। ओके, और इसमें जो संक्रमण की क्षमता होती है वो होती है, संक्रमण की क्षमता इसमें प्रेजेंट होती है। उसमें जो आपका न्यूक्लियस होता है, केंद्रक अम्ल होता है, ठीक है, वो वृद्धि के दौरान जो केंद्रीय अम्ल होता है वही द्विगुणन करता है, वही गुणन करता है इसमें। ओके, तो इसकी जनरल इंट्रो ये हो गया कुछ। हाँ, अब आते हैं हम structure and shape of virus. जो वायरस है उसकी शेप क्या है, स्ट्रक्चर कैसी है, उसको देखते हैं। पहले एक बात बता दूं कि जो वायरस होता है उसमें बाहर होता है प्रोटीन CAPSID, ठीक है, Envelope और न्यूक्लिक एसिड होता है इसमें। इसमें अंदर ही अंदर पाया जाएगा न्यूक्लिक एसिड, फिर प्रोटीन CAPSID, Envelope बाद में। ओके, तो ये तीन पॉइंट आपको याद रखना है। स्ट्रक्चर देखिए, ये मैंने मिक्सो वायरस की स्ट्रक्चर बना रखी है। इसमें ये है आपका आरएनए कोर, ये है कैप्सोमियर, ये है प्रोटीन वाला कोट। ओके, ये है आपका बैक्टीरियोफेज, जिसे हम जीवाणु भोजी कहते हैं, यानी जीवाणु को खत्म करने वाला। ये जो बैक्टीरियोफेज है यानी जीवाणु भोजी है, ये जीवाणु को खा जाता है, ऐसे याद कर सकते हैं। ये है टोबैको मोजेक वायरस, इसमें जो आरएनए हेलिक्स ये है और ये होते हैं इसके कैप्सोमियर। हम देखेंगे CAPSID क्या होते हैं, CAPSOMERE क्या होते हैं, मोनोमियर क्या होते हैं, मोनोमियर किससे मिलकर बने होते हैं, CAPSOMERE किससे मिलकर बने हुए होते हैं। ओके गाइस, ये देखिए इसमें आपको यहाँ पे दिया गया है इन्फ्लुएंजा वायरस है, ये ये आपका टोबैको मोजेक वायरस है, ये हो गया मम्स वायरस हो गया, ये आपका जो बैक्टीरियोफेज है ये है आपका बैक्टीरियोफेज, ये पेस वायरस है, वैक्सीन वायरस है, वो वैक्निया वायरस। ओके, ये मिक्सो वायरस के स्ट्रक्चर हो गई। तो आपको ये स्ट्रक्चर बिल्कुल क्लियर हो गई होगी। ओके गाइस, आगे बढ़े।
हम देखें कि जो ये वायरस होता है इसके ऊपर एक एनवेलोप होता है, कुछ प्रोटीन कोट होते हैं इसके ऊपर और अंदर पाया जाता है इसमें न्यूक्लिक एसिड। यहाँ पे देखिए न्यूक्लिक एसिड अंदर, बाहर प्रोटीन कोट होते हैं, एनवेलोप होता है। ओके, अब देखिए CAPSID क्या होता है, CAPSID क्या होता है, कैप्सोमियर क्या होता है, मोनोमियर क्या होता है, इनके बारे में देखिए। जो CAPSID होता है उसके बारे में देखिए, प्रत्येक वायरस के चारों तरफ प्रोटीन की एक खोल पाई जाती है और जिसे हम CAPSID कहते हैं। ओके, कैप्सोमियर क्या है, तो CAPSID अनेक छोटी-छोटी इकाइयों से मिलकर बना होगा जिसे हम कैप्सोमियर कहेंगे। यानी CAPSID जिनसे मिलकर बना है वो कैप्सोमियर है और कैप्सोमियर जिनसे मिलकर बना है वो मोनोमियर है। तो मोनोमियर की परिभाषा क्या होगी कि कैप्सोमियर अनेक इकाइयों से मिलकर बने होते हैं जिन्हें मोनोमियर कहते हैं। ओके, तो गाइज आप ऐसे याद रखिए, मोनोमियर से बनती है कैप्सोमियर एंड कैप्सोमियर से बनती है आपकी CAPSID. ओके गाइस, और मोनोमियर किससे बनती है? ये मोनोमियर होती है पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं से मिलकर बनी हुई होती है। तो आपको याद रखना है मोनोमियर बनती है पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं से और इन पॉलीपेप्टाइड श्रृंखलाओं से बनती है मोनोमियर, मोनोमियर से बनती है कैप्सोमियर और कैप्सोमियर से बनती है आपकी CAPSID. ओके गाइस, अगर हम बात करें एक CAPSID की, तो एक CAPSID में नॉर्मली कम से कम 12 कैप्सोमियर होते हैं, यानी एक CAPSID बनाने के लिए कम से कम हमारे को 12 कैप्सोमियर तो चाहिए भाई। अब देखिए आपको Envelope, न्यूक्लिक एसिड और उसके जो तीन पार्ट मैंने बताए, प्रोटीन, न्यूक्लिक एसिड, Envelope कैसे कैसे होते हैं। ये देखिए Envelope बाहर पाया जाता है, ये इसका मतलब प्रोटेक्शन का कार्य कर रहा है। अंदर पाए जा रहे न्यूक्लिक एसिड और CAPSID और कैप्सोमियर होते हैं, ये यहाँ पे पाए जा रहे हैं। ठीक है गाइस, तो ये डायग्राम क्लियर हुआ। अब हम देख लेंगे इसका जो Envelope क्या है। ओके गाइस, अब देखिए आप यहाँ पे देखिए कुछ एनवेलोप्स दिए गए हैं जो आपके ये होते हैं वायरस, इनके Envelope, यानी जो वायरस होते हैं इनका आवरण, Envelope होता है इनका आवरण, यानी बाहर की जो कोटिंग होती है वो Envelope होती है। जैसे डायग्राम देखिए यहाँ पे ये Envelope है, ये बाहर बाहर जो बन रहा है वो Envelope होता है। ये वैक्सीन जो वायरस है उसमें इन्फ्लुएंजा वायरस में देखिए ये बाहर है, ये CAPSID है, ठीक है। इसमें देखिए पोलियो वायरस है, इसमें ये बाहर वाला जो Envelope बन जाएगा, इसमें फेज जो 174 बैक्टीरियोफेज है, कुछ ऐसी स्ट्रक्चर होती है। जो आवरण होता है ये विषाणुओं के रासायनिक, जैविक और जो एंटीजेनिक गुण होते हैं उनका आहरण करते हैं और जिसके द्वारा विभिन्न गोलकों के प्रति ये सुग्राहिता और एंटीजेंस के प्रति एंटीबॉडीज बनाने का गुण उत्पन्न कर देते हैं। ठीक है, कुछ विषाणुओं में तंतु स्वरूप संरचनाएं सतह से निकली रहती है और अधिकतर जंतुओं पर पाए जाने वाले विषाणु लगभग गोलाकार और अनियमित जैसे पॉलीमॉर्फिक होते हैं। ठीक है, जो आप देखें कि रेबीज विषाणु जो बुलेट की आकृति का होता है, जैसे ये बुलेट होती है ना कुछ ऐसी, ऐसी बुलेट होती है ना आपकी, तो कुछ रेबीज होता है ना, रेबीज विषाणु, वो इस बुलेट की आकृति का होता है, रेबीज। ओके, आगे चलते हैं। जो आपका पॉक्स विषाणु होता है, वो पॉक्स विषाणु को आप देखें तो कुछ ईंट होता है ना, ईंट जैसे हम ब्रिक्स होते हैं, सो ब्रिक्स की आकृति का होता है, ब्रिक्स होती है ना ऐसी, तो ये ब्रिक्स की जैसा होता है पॉक्स विषाणु, ठीक है। विषाणु का मीन होता है वायरस। ओके, अब आगे चलते हैं हम। अगर हम देखें लिविंग करेक्टर्स वायरस में कौन-कौन से होते हैं और non living characters कौन-कौन से होते हैं, इसके बाद में हम देखेंगे इसके जो मेन करेक्टरिस्टिक्स हैं non living और लिविंग के बाद में देखेंगे। ओके, पहले हम देखते हैं कि जो वायरस होता है आपका, उसमें कौन-कौन से आपके non living और living करेक्टर्स होते हैं, उनमें से लिविंग करेक्टर्स देखते हैं। पहले जो वायरस होता है वो एंटीजेनिक गुण वाला होता है, वायरस परपोषी में विशेषता दर्शाएँगे। विषाणुओं में जो म्यूटेशंस होते हैं, वायरस में म्यूटेशंस होते हैं, तो इस कारण ये देखो लिविंग हो गया, म्यूटेशंस लिविंग में होते हैं। आप देखिए जो लिविंग्स होते हैं वो परपोषी भी होते हैं, परपोषी होते हैं, लिविंग ही होंगे परपोषी। सो हम इनको लिविंग बोल सकते हैं, एंटीजेनिक गुण पाए जा रहे हैं इसलिए लिविंग बोल रहे हैं। विषाणु का जो प्रवर्धन होता है जीवित कोशिकाओं में होता है, तो भाई non living का तो नहीं हो रहा, तो इसलिए हमको इनको लिविंग मान रहे हैं। इसमें अन्य जीवों के समान कोशिका विभाजन नहीं पाया जाता है। ओके, विषाणु में जो आनुवांशिक पदार्थ होता है या तो आरएनए होगा या इसमें डीएनए होता है। एक आपको एक वायरस ऐसा बताऊँगा उसमें डीएनए भी होता है और आरएनए भी होता है, ठीक है। तो don't worry about it, मैं थोड़ा सा आगे चलूंगा और बहुत ही अच्छा लेक्चर होने वाला है। धीरे धीरे अब क्या है कि हम डिस्कवरी से आगे आ गए, अब ये कुछ रोचक चीजें पढ़ेंगे आगे, तो बने रहिए गाइस। विषाणु होते हैं जो ताप, रासायनिक पदार्थ, विकिरण और उद्दीपकों के प्रति अनुक्रिया दर्शाते हैं, और विषाणु में जो आनुवांशिक पदार्थ होता है उसकी पुनरावृत्ति होती है। यानी लिविंग करेक्टर्स ये ही होते हैं। क्या क्या एक बार आप देखिए, गिनिए। एंटीजेनिक यानी प्रतिजनिक गुण परपोषी में पाए जा, परपोषी वाले हो गए, परपोषी हो गए, म्यूटेशंस हो गए, इसमें ये प्रवर्धन करते हैं जीवित कोशिकाओं में, ठीक है। इनमें जो जेनेटिक मटेरियल होता है आरएनए या डीएनए होता है, ये ताप के प्रति, रसायन के प्रति, विकिरण के प्रति जो स्टिमुलेट्स होते हैं उनके प्रति अनुक्रिया देते हैं, ठीक है। और इसमें जो जेनेटिक मैटर होता है उसकी रेप्लिकेशन होती है। ओके गाइस, तो ये हो गए इसके लिविंग करेक्टर्स। अब हम देखते हैं कि non living characters of virus, यानी वायरस के non living characters कौन कौन से हैं। पहला तो मैंने पहले बता चुका हूं कि जो वायरस है उसका क्रिस्टलाइजेशन हो चुका। सबसे पहले एक साइंटिस्ट थे स्टैनले, स्टैनले साइंटिस्ट ने जो वायरस है उनका क्रिस्टलाइजेशन किया था। ओके, विषाणु होते हैं उनमें क्रिस्टलीकरण किया जा सकता है, यानी क्रिस्टलीकरण किया, non living का हो गया भाई ये तो। आप चीनी वगैरह इनका क्रिस्टलीकरण करते हो, चीनी के घोल का, ओके, चीनी का घोल बनाया उसका क्रिस्टलीकरण किया या किसी और मैटर का, तो वो non living होते हैं। यानी विषाणु का भी हम क्रिस्टलाइजेशन करते हैं तो ये non living हो गया।
विषाणु अपनी विशिष्ट परपोषी सेल में इनर्ट होते हैं, अक्रिय होते हैं, कोई क्रिया नहीं करते हैं। विषाणु ये ऑटोकैटेलिक होते हैं और इनमें कार्यात्मक स्वायत्तता नहीं होती, इसमें कोशिकीय संरचना नहीं पाई जाती है। मेन करेक्टर देखिए non living वाला, यानी non living में कोशिकीय संरचना नहीं होती, तो वायरस में भी कुछ वायरस होते हैं उनमें नहीं होती है, तो इस प्रकार इनको हम non living में रख सकते हैं, ठीक है। इसमें एंजाइमों का अभाव होता है और विषाणुओं में उपापचयी क्रियाएं, श्वसन इत्यादि नहीं होते हैं। सो हम देखते हैं कि ये non living हो गए, यानी अगर उपा मेटाबॉलिक रिएक्शंस नहीं होगी, इसमें जो आपका रेस्पिरेशन है वो नहीं होगा, तो हम इनको क्या मान सकते हैं, इनको non living मान सकते हैं। अब हम देखने वाले हैं इसके करेक्टरिस्टिक्स और कुछ रोचक चीज़ों के बारे में। तो गाइस अब देखते हैं general characteristics of virus. Okay, generally हम देखते हैं कि जो आपका वायरस होता है उसमें या तो डीएनए होता है या आरएनए, दोनों में से एक ही मिलेगा। बट अब देखिए कि रोज सार्कोमा वायरस होता है, ये कैंसर उत्पन्न करता है। जो रोज सार्कोमा वायरस है ये कैंसर उत्पन्न करता है, और जो ये वायरस होता है इसमें डीएनए भी होता है और आरएनए भी होता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। इस वायरस का नाम याद रखिए, ये जो वायरस है ये कैंसर का वायरस है, ये कैंसर उत्पन्न करता है। ओके, जो वायरस होते हैं वो अविकल्पी होते हैं और अंतःकोशिकीय परजीवी होता है। हम देखें कि सबसे छोटा विषाणु को कौन सा होता है, इसकी माप क्या होती है, साइज देख लें तो इसकी साइज की बात करें तो 0.002 म्यू एम होता है, माइक्रोमीटर होता है, ठीक है। अगर सबसे बड़े की बात करें तो 0.8 म्यू एम होता है। ओके, इनका जो डायमीटर है ये व्यास है, डायामीटर है, ओके डी। विषाणु होते हैं वो न्यूक्लियोप्रोटीन से बने हुए होते हैं। सो गाइज ये आपको वायरस I hope आपको समझ में आया होगा। वायरस की एक वीडियो और बना रहा हूँ मैं, तो उसमें कुछ ब्रॉड लेवल पे बनाऊंगा, ठीक है। ये तो क्या है कि मतलब लेवल थोड़ा कम रहा इसमें, एक अच्छे लेवल पे बनाएंगे, वो जो आपकी MSc के लिए रहेगी स्पेशली, और जो JRF की तैयारी कर रहे हैं जूलॉजी से उनके लिए भी रहेगी। तो guys please subscribe my channel and like share video cpsharma classes। ये BSc के लिए है, साथ में MSc NEET, UPSC zoology, okay RPSC, zoology botany and chemistry, तीनों सब्जेक्ट आपको मिलेगी यहाँ पे। Zoology botany chemistry, biology NEET के लिए मिलेगी पूरी, केमिस्ट्री मिलेगी नीट के लिए, और फिजिक्स के कुछ लेक्चर्स भी हैं, मैंने सर को बोला है वो सर भी डालेंगे। ओके गाइस, तो please subscribe channel and like share videos, don't forget to like guys. Okay, और गाइस एक बात ध्यान रखो, आप अगर आपको ये नोट्स चाहिए मेरे से तो आप कमेंट्स कर सकते हैं, अ, मैं आपको जो नोट्स की पीडीएफ है वो अवेलेबल करवा दूंगा, या नोट्स की पीडीएफ का जो लिंक है मेरे पास ड्राइव लिंक पे मैं डाल चुका हूं, तो मैं लिंक आपको अवेलेबल करवा दूंगा, तो आप मेरे को कमेंट्स कर सकते हैं। Okay guys, so tata bye bye, मिलते हैं अभी।